All on my YouTube channel learning with me. So आज का जो मेरा video रहेगा वो रहेगा आपका ego defence mechanism पे, जो पार्ट है आपका स्ट्रक्चर ऑफ पर्सनैलिटी का। जो मेरी थर्ड video थी जिसमें मैंने आपका स्ट्रक्चर ऑफ पर्सनैलिटी पढ़ाया था बाय द सिगमंड फ्रायड, तो उसी का पार्ट है आपका ego defence mechanism. विदाउट आपके ego defence mechanism के कहीं ना कहीं जो आपकी स्ट्रक्चर ऑफ पर्सनैलिटी पार्ट है वो कंप्लीट नहीं होता। तो चलिए आज हम इस पार्ट को कंप्लीट करते हैं, शुरू करते हैं आपका ego defence mechanism. So ego defence mechanism शुरू करने से पहले what is ego defence mechanism होता क्या है, तो in psychoanalytical theory a defence mechanism. तो अगर बात करें psychoanalytical theory, psychosexual theory by the Sigmund Freud, तो उसमें हम बात करें तो Defence Mechanism क्या होता है, ये पार्ट है हमारा अनकॉन्शियस माइंड का। जो हमारा unconscious three parts of mind की बात करते थे हमारे Sigmund Freud, conscious mind, subconscious mind and unconscious mind. तो जो Defence Mechanism है वो पार्ट है हमारा अनकॉन्शियस माइंड का और हेल्प करता है हमारे किस चीज़ को, उस एंग्जाइटी को रिड्यूस करने की, फ्रस्ट्रेशन को, एंगर को, जो कि हमें, जिसको हम एक्सेप्ट करने से हमें क्या होगा, हार्म होगा, उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए करने में हमारी हेल्प करता है Defence Mechanism. बेसिकली अगर मैं बात करूँ सिंपल शब्दों में तो Defence Mechanism क्या होता है, कुछ ऐसी चीज़ें होती है हमारी लाइफ में जो हमें हार्म करती है, जो हमें आ, हमें एंगर दिलाती है, फ्रस्ट्रेशन दिलाती है या फिर डिप्रेशन की तरफ लेके जाती है। तो उन सभी चीज़ों को जो है वो ओवरकम करता है हमारा Defence Mechanism. खुद का जो हमारा Defence Mechanism होता है वो जिस तरीके से हमारा इम्यून सिस्टम होता है साइंस में, उसी तरीके से हमारा ego defence mechanism, immune system हमें बचाता है डिजीज़ से, और जो आपका ego defence system है वो हमें बता बचाता है हमारे माइंड को जो है वो आपका क्या रखता है, फ्रेश रखता है और हमें हेल्दी माइंड रखता है ना। तो ego defence mechanism से क्या होता है कि हम जो है वो उस चीज़ को कहीं ना कहीं Defend करते हैं, उस फीलिंग को Defend करते हैं या फिर उन थॉट्स को Defend करते हैं जो हमें हार्म करे, इमोशनली हमें जो है वो बेनिफिट ना दे के हमें क्या है हार्म दे, उन चीज़ों को Defend करता है हमारा डिफेंस सिस्टम। और ego defence system जो होता है वो किसी पर्सन का क्रिएट नहीं किया जा सकता। हाँ, हम उसको बूस्टअप कर सकते हैं, जिस तरीके से हम इम्यूनिटी को बूस्टअप करते हैं उसी तरीके से Defence Mechanism को भी हम लोग अच्छे थॉट्स हमारे माइंड में पॉजिटिव थॉट्स भर के उसको बूस्टअप कर सकते हैं, लेकिन वो नेचुरल होता है इम्यून सिस्टम की तरह ही। तो एक तरीके से कंपैरिजन तो नहीं किया जा सकता इम्यून सिस्टम और डिफेंस सिस्टम का, लेकिन एक एग्जाम्पल की तरह मैं आपको समझा रही हूँ कि जिस तरीके से हमारा इम्यून सिस्टम वर्क करता है हमें डिजीज से लड़ने के लिए, उसी तरीके से ego defence system जो है वो वर्क करता है हमारे जो थॉट्स होते हैं उनको और जो हमारी फीलिंग्स होती हैं जो हमें कहीं ना कहीं हार्म करती है, उन चीज़ों को ओवरकम करने में हमारी हेल्प करता है ego defence system. बेसिकली अगर कोई ऐसी चीज़ है जो हमें हार्म कर रही है, हार्म इन द सेंस कि इमोशनली हमें अनस्टेबल कर रही है, तो उस चीज़ों को जो है वो डिफेंस सिस्टम जो है कम करता है। और ये नेचुरल होता है एंड नॉर्मल नॉर्मली जो है वो वर्क करता है, नेचुरली रहता है हर किसी में, पर्सन में ego defence सिस्टम। तो कुछ डिफेंस सिस्टम की डिफेंस सिस्टम को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो कि लास्ट टाइम कमीशंस के एग्ज़ाम में या फिर ctet, hptet के एग्ज़ाम में, pstet, अदर टेट्स, किसी भी टेट्स के एग्ज़ाम में जो पूछे गए हैं, जो मेरे मैंने कुछ एग्ज़ाम पेपर्स देखे थे टेट्स के, तो उसमें कुछ मैंने देखे जो Defence Mechanism पूछे गए थे, तो उन Defence Mechanism को हम देख लेते हैं। तो फर्स्टली आपका जो ego defence mechanism है, फर्स्टली वो है आपका denial. और denial is the one of the most common defence mechanism. जो denial है आपका बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला Defence Mechanism है। तो इट अकर्स, ये मतलब अकर करता है जब हम लोग किसी रियलिटी को और फैक्ट्स को एक्सेप्ट करने एक्सेप्ट नहीं करते हैं, रिफ्यूज़ कर देते हैं किसी रियलिटी को एक्सेप्ट करने या फैक्ट को एक्सेप्ट करने में। ऐसा नहीं है कि हम हर चीज़ को एक्सेप्ट करने से रिफ्यूज़ कर देंगे, मतलब कुछ वो चीज़ जो हमें इमोशनली जो है वो हमारे mind को इमोशनली इम्पैक्ट करे, उस चीज़ को हम लोग रिफ्यूज़ कर देते हैं और जो है वो कर देते, रिफ्यूज़ कर देते हैं उस चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए, तो वो है आपका denial, मतलब denial. अगर एग्जाम्पल की बात करें तो फॉर एग्जांपल मान लो आपके किसी करीबी की डेथ हो गई है, मान लो किसी की भाई मतलब फ्रेंड की डेथ हो गई है जो आपके बहुत ज़्यादा करीब थी या था, सो कहीं ना कहीं आप उस चीज़ को जो है वो कुछ टाइम के लिए जो है वो एक्सेप्ट नहीं करोगे कि ये रियलिटी ये है, है ना। तो कहीं ना कहीं आपका mind जो है वो उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेगा कि अब उसकी उस पर्सन की डेथ हो चुकी है, तो उसको जो रिफ्यूज़ कर रहा है बार बार वो है आपका denial Defence Mechanism. और denial defence mechanism वर्क क्यों कर रहा है, वो इसीलिए कर रहा है क्योंकि वो चीज़ आपको इमोशनली जो है वो कहीं ना कहीं इम्बैलेंस कर रही है, इसीलिए आपका denial Defence Mechanism वर्क कर रहा है। ये है आपका denial defence mechanism. Second one आता है repression, है ना। repression का अर्थ क्या होता है हिंदी में, दबाना, है ना। तो जो कुछ अनसेवरी थॉट्स, मतलब खट्टे खट्टे इन द सेंस स्वाद में खट्टे नहीं, मतलब जो कुछ अच्छे नहीं होते हैं, पेनफुल मेमोरीज, है ना, इरेशनल बिलीफ्स कुछ हमारे जो होते हैं और जो हमें क्या करते हैं, अपसेट करते हैं। कुछ ऐसी हमारी यादें होती हैं, कुछ हमारी ऐसी मेमोरीज होती हैं या कुछ ऐसे पेनफुल इंसिडेंट्स होते हैं हमारी लाइफ में जो हमें कहीं ना कहीं क्या करते हैं, अपसेट कर देते हैं। तो उन चीज़ों को हम फेस करने की बजाय क्या कर देते हैं, है ना, कुछ पर्सन तो उन चीज़ों को फेस कर लेता है, लेकिन कुछ क्या कर देते हैं उन चीज़ों को अनकॉन्शियस अनकॉन्शियस माइंड में क्या कर देते हैं, हाइड कर देते हैं ना। तो आ, मतलब हाइड कर देते हैं और कोशिश करते हैं उन चीज़ों को फॉरगेट करने की, है ना। तो वो है आपका repression. और इसके अलावा repression का एग्जाम्पल हो सकता है कि आज कोई आपकी बेस्ट फ्रेंड है, है ना, उसके साथ फ्रेंडशिप टूट जाती है है ना, तो कुछ मैम उन उस उन पेनफुल कुछ अच्छी मेमोरीज भी होंगी लेकिन पेनफुल मेमोरीज को आप याद नहीं करना चाहते। एंड मोस्टली आजकल का एग्जाम्पल ब्रेकअप हो गया आपका, है ना, तो ब्रेकअप की फीलिंग्स भी कुछ पर्सन ऐसे होते हैं जो हाइड कर देते, कुछ तो फेस कर लेते हैं लेकिन कुछ क्या कर देते हैं, हाइड कर देते हैं। तो जो हाइड करता है वो है आपका क्या, repression. इसके बाद जो आपका आता है projection, है ना। Some thought of feeling you have about another person make you uncomfortable. कई बार क्या होता है, कुछ फीलिंग्स और कुछ थॉट जो होते हैं अगले पर्सन के लिए, किसी अगले पर्सन के लिए आपको क्या करते हैं, अनकंफर्टेबल करते हैं ना। तो इस टाइम पे आप क्या कर, करते हैं, उन फीलिंग्स की projection कर देते हैं। Projection इन द सेंस कि उस उन फीलिंग्स को चेंज कर देते हो, है ना। इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने जो है वो आ, कोई आ, आपके ऑफिस में एक नया कलीग आया है ना, एग्जाम्पल लेके चलते हैं, आप, आपके ऑफिस में एक कलीग आया, आप उसको नहीं पसंद करते हो, है ना, कुछ भी रीज़न हो सकता है, मे बी आप उसको पहले से जानते हो, कुछ वो आपके और उसके कुछ पर्सनल रिलेशंस भी हो सकते हैं जिसकी वजह से आप उसे पसंद नहीं करते हो ना, इन द सेंस कि आप उसको डिसलाइक करते हो। तो अब ऐसा है कि आप उसको बताने की बजाय कि आ, कि आप जो है वो उसे पसंद नहीं करते हो, आप खुद को बता देते हो, मतलब खुद को बोलना कि वो बंदा मुझे पसंद नहीं करता, ये है आपका projection. मतलब कि उसकी फीलिंग, जो आपकी फीलिंग उस पर्सन के लिए उसको चेंज करना, उस थिंकिंग को अपने लिए चेंज करना कि हाँ मैं, ऐसा नहीं है कि मैं उसको डिसलाइक करता हूँ, वो चीज़ नहीं, मतलब आपने क्या करना कि मतलब उस चीज़ में, इस Defence Mechanism में आप आप क्या करते हो कि कई बार ऐसा होता है कि जैसे मान लो कि वो मुझे कोई पर्सन पसंद नहीं आता है, तो पसंद आता भी है या फिर नहीं आता है, फॉर एग्जांपल नहीं आता है, तो मैं क्या करती हूँ, मतलब ऐसा नहीं है कि मैं उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेती हूँ कि यार ये पर्सन मुझे बहुत गंदा लगता है, पर्सन मुझे पसंद नहीं है, है ना। तो उसके लिए मतलब एक तरीके से मैं एटीट्यूड बनाने की बजाय मैं क्या करती हूँ, यार ये पर्सन ही मुझे पसंद नहीं करता है, मैं ऐसा एटीट्यूड बना लेती हूँ कि ये पर्सन ही मुझे पसंद नहीं करता। वो है आपका projection Defence Mechanism, जिसमें आप जो दूसरों के लिए फीलिंग होती है उसको ही अपने लिए, मतलब थिंकिंग को अपने लिए चेंज कर लेते हो, वो है आपका defence projection defence mechanism. Second one है आपका डिस्प्लेसमेंट। डिसमिस डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, जब आपका स्ट्रॉन्ग मतलब किसी पर्सन के लिए आपके पास जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब फ्रस्ट्रेशन होती है, तो आप उस फ्रस्ट्रेशन या एंगर को उस पर्सन पे अगर कहीं ना कहीं निकालते हो तो वो आपके लिए कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो उसको आप उस पर्सन पे ना निकाल के किसी और पे कर, मतलब उस फ्रस्ट्रेशन और एंगर को निकालते हो, वो है आपका डिस्प्लेसमेंट, मतलब कि किसी और को बलि का बकरा बनाते हो। और ये बहुत बार होता है, ये वाला Defence Mechanism हमारा बहुत वर्क वर्क करता है, बहुत ज़्यादा बार वर्क करता है। फॉर एग्जांपल ऑफिस में आपको बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है, मतलब कुछ हुआ ऐसा ऑफिस में कि बॉस ने कुछ बोल दिया या फिर आ, मतलब जो आपके सीनियर कलीग है उन्होंने कुछ कह दिया आपको, तो आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। और ऐसा है ऐसा है कि आप उस उन पर्सन को रिएक्ट भी नहीं कर सकते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी जॉब की जो सिक्योरिटी है मतलब वो जॉब जो है वो कहीं जा सकती है, तो आप उन पर गुस्सा भी नहीं कर सकते हो, फ्रस्ट्रेशन को निकाल भी नहीं सकते हो। घर आए, घर पे आके कुछ ऐसा हुआ तो वो फ्रस्ट्रेशन या तो पेरेंट्स पे निकाल देते हो, अगर आपके बच्चे हैं तो वो खुद के बच्चों पे हम वो फ्रस्ट्रेशन जो है कहीं ना कहीं निकाल देते हो। ये है आपका डिस्प्लेसमेंट। जब हमारी जो फ्रस्ट्रेशन और एंगर है वो किसी अपने खुद पे ना निकाल, मतलब जिस पे है उस पे ना निकालते, जब हम सेकंड पर्सन को बलि का बकरा बनाते हैं, वो है आपका डिस्प्लेसमेंट Defence Mechanism. और ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जो फ्रस्ट्रेशन और एंगर है वो निकलना भी हमारे लिए क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद बात करते हैं रिग्रेशन की। तो रिग्रेशन में क्या होता है, रिग्रेशन में क्या होता है, जब कई बार हमारी जो हम जब हम यंगर एज में होते हैं, younger age in the sense जब हमारा चाइल्डहुड होता है, तो कुछ ऐसा trauma trauma in the sense कोई ऐसी इंसिडेंट्स जो हमारे साथ होते हैं जो कहीं ना कहीं हमें इफ़ेक्ट करते हैं, तो उन उस इंसिडेंट्स की वजह से जो है हम लोग यंगर एज में जब आते हैं, यंगर एज से जब हमारा, मान लो कि आपने बेबीहुड में कुछ ट्रॉमा हुआ आपकी लाइफ में, या फिर कुछ ऐसी चीज़ हुई, इंसिडेंस हुआ जिसकी वजह से आप डर गए, फेयर है आपके माइंड में, और वो फेयर जो है वो आपके यंगर एज तक है, तो आप क्या करोगे, सकिंग करोगे, थंब की सकिंग करते हो, बैटिंग इन द बेड करोगे, है ना। इसके अलावा नेल बाइटिंग करते हैं, कुछ पर्सन करते हैं नेल बाइटिंग भी करते हैं, तो ये चीज़ें जो है वो आपके जो है आगे देखने को मिलती है। तो ये भी आपका रिग्रेशन Defence Mechanism है। जो आपका ट्रॉमा है, जो आपका फेयर है, उस चीज़ को आप लोग इस वे से मतलब बाहर निकालने की कोशिश करते हो, इस Defence Mechanism से बाहर निकालने की कोशिश करते हो। एंड ये जो है कई पर्सन में तो बहुत छोटी एज तक रहता है, लेकिन कुछ पर्सन ऐसे भी होते हैं जो कि मे बी मतलब कई पर्सनों में चौदह पंद्रह साल तक भी ये जो प्रॉब्लम है वो देखने को मिलती है। Rationalization, नेक्स्ट है rationalization. Rationalization क्या होता है, तो इसमें क्या हो, some people may attempt to explain undesirable behaviour with their own set of facts. This allow to you to feel comfortable with the choice you made even if you know another level is not right. इसमें क्या होता है कि आपको पता है, मतलब कई बार ऐसा होता है कि आप जो है वो दूसरों की, जो दूसरे आप सोचते हैं कि आप इस तरीके से बिहेव करोगे, आप वैसा ना करके मतलब उसके अपोजिट बिहेव करते हो, है ना। तो ये है आपका क्या rationalization. और ये वाली चॉइस जो है वो आपको क्या करती है, कंफर्टेबल करती है। जब आप ऐसे बिहेव करते हो तो वो आपके खुद को कंफर्टेबल करेगी और आपको क्या लगेगा कि भले ही आपको पता है कि आगे वाला पर्सन राइट नहीं है, आगे वाला पर्सन जो है वो सही नहीं है, फिर भी आप जो है वो कंफर्टेबल फील करोगे वैसा बिहेव करने से, है ना। तो चलिए ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करते, एक सिंपल वर्ड्स में समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। मान लीजिए कि आप जो है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा है अपने कोवर्कर्स पे, है ना, कोवर्कर्स पे गुस्सा है क्योंकि वो टाइम से जो है वो काम को कंप्लीट नहीं कर रहे, उस चीज़ पे आप बहुत ज़्यादा गुस्सा है ना। तो आप क्या करते हो, अब कोवर्कर्स को एक आइडिया है, मतलब उनको पता है कि आप जो है वो गुस्सा करोगे और आपको भी पता है कि आप उस चीज़ पर गुस्सा ही करोगे, है ना। बट आप क्या करोगे, गुस्सा ना करने के बजाय आप क्या सोचते हो कि आप ऑफिस में आज ऑफिस में आप उस दिन लेट गए मान लो, आप तो आप सोचोगे कि मैं भी आज ऑफिस में लेट आया हूँ, तो आप गुस्सा नहीं करके ये सोचते हो कि मैं भी तो आज ऑफिस में लेट आऊँ, मतलब खुद को एक्सक्यूज़ देते हो कि मैंने भी ऐसा किया है। आप उन पे गुस्सा जो है वो नहीं निकालते हो या फिर उन पे गुस्सा नहीं करते हो, वो है आपका rationalization. जब आप क्या करते हो, किसी की जो आप किसी ने जो आ, आपके लिए पहले से एक तरीके से प्रेडिक्ट करके रखा होता है बिहेवियर, उसके ऑपोजिट ही जो है वो आप बिहेवियर करते हो, वो है आपका rationalization. और जो वो बिहेवियर ऐसा नहीं है कि आपको कहीं ना कहीं इफेक्ट करेगा, वो आपको कंफर्टेबल करता है। उस तरीके उस टाइम जो आप वो बिहेव करते हो वो आपको कंफर्टेबल कर रहा है, वो है आपका rationalization. नेक्स्ट वन है आपका sublimation and the last one, this type of defense mechanism is considered a positive strategy. Uh, that's because people who really in uh, it choice to re- redirect strong emotion or feeling into an object or activity that is appropriate and safe. तो इसमें क्या होता है कि uh, आप क्या करते हो कि जो आपको फ्रस्ट्रेशन है ना, जो आपको फ्रस्ट्रेशन है, जो आपके इमोशंस है, उसको आप लोग आप चेंज कर देते हो, डाइवर्ट कर देते हो। मतलब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल कि आपके एम्प्लॉय ने काम कंप्लीट नहीं किया है ना, एम्प्लॉय ने काम कंप्लीट नहीं किया तो आपको गुस्सा है उस पर बहुत ज़्यादा। उस पर गुस्सा करने की बजाय आप क्या करते हो, बॉक्सिंग मतलब बॉक्सिंग कर लेते हो या फिर आप कोई टीवी देख लेते हो। तो मतलब आप क्या कर रहे हो, जो इमोशंस हैं आपके, जो आपके बे, बेसिकली इमोशंस हैं, उन इमोशंस को आप कहीं क्या कर रहे हो, रीडायरेक्ट कर रहे हो, कहीं ना कहीं किसी और तरफ जो है वो आपका ध्यान लगा रहे हो। और ये वाला जो आपका Defence Mechanism है ये भी हमारा बहुत टाइम वर्क करता है। फॉर एग्जाम्पल जब भी आपको किसी पर्सन से डांट पड़ती है या फिर आप इमोशनली अनस्टेबल होते हो तो कई पर्सन जो है वो उसको डाइवर्ट करने के लिए क्या करते हैं, सोना पसंद करते हैं। और ये बहुत बार जो है वो हमारा होता है, मोस्टली स्टूडेंट लाइफ में तो ये होता ही होता है। और इसके अलावा और भी इसका एग्जाम्पल ये भी ले सकते हो आपकी, अगर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता हो या फिर आपको बहुत ज़्यादा इमोशनली जब आप हर्ट होते हो तो कुछ पर्सन टीवी देखना भी पसंद करते हैं, कुछ जब सॉन्ग सुनना भी पसंद करते हैं। तो ये आपका जो एग्जाम्पल है वो आपके सबलिमेशन डिफेंस मैकेनिज्म्स के। और जो हमारे इसके अलावा भी बहुत सारे Defence Mechanism हैं जो हमारी लाइफ में वर्क करते हैं, तो उनको जो है कभी टाइम मिलेगा तो हम उसके बाद डिस्कस करेंगे। लेकिन ये थे हमारे डिफेंस में कुछ Defence Mechanism जो कि क्वेश्चंस फॉर्म में जो है वो आपसे पूछे जाते हैं। Question form in the sense कि uh, मैं कोशिश करूँगी आपको एक क्वेश्चंस फॉर्मेट प्रोवाइड करवाने की, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से क्वेश्चन जो है वो इनसे आपके टीचिंग एग्जाम में पूछे जाते हैं। वो सिचुएशनल क्वेश्चन दे के आपसे पूछा जाता है कि किस तरीके का Defence Mechanism वर्क कर रहा है। So thank you for watching my videos and please like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए मेरे चैनल को। Thank you so much.